अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स तो Samshulnisha's Kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं masala grevy bhindi। ये बहुत ही कम Ingredients से बना करके हम इसको तैयार करेंगे और इतनी ही फटाफट ये बन करके तैयार हो जाती है और खाने में उतनी ही ज़्यादा डिलीशियस और मज़ेदार ये लगती है हमारी bhindi। बिल्कुल भी इसमें चिपचिपाहट बिल्कुल भी नहीं होता है। तो इसके लिए हमने ये आधा के जी bhindi को ले लिया है और इसका हमने ऊपर का पार्ट और नीचे का पार्ट कट कर दिया था। अब हम क्या करेंगे, एक चाकू ले लेंगे और उससे इसके बीच से दो टुकड़े कर लेंगे। इस तरीके से इसको टुकड़ों में कट कर लेंगे और इसमें हम बीच से कट्स लगा देंगे इस तरीके से, ताकि हमारी bhindi में अच्छे से मसाले चले जाएं और इससे ये भी चेक हो जाएगा कि हमारी bhindi में कोई कीड़े वगैरह तो नहीं है। बिल्कुल इसी तरीके से हमें इसमें कट्स लगा ले लें हैं। उसके बाद में हाँ देखिए तो हमने सारी भिंडियों में इस तरीके से कट्स लगा लिए हैं और भिंडियों को अच्छे से हमने वॉश करके एक घंटे के लिए सुखा लिया था। अब इसमें हमने एक प्याज ले लिया है, दो हरी मिर्चें और एक बोल दही ले लिया है हमने इसके लिए। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे हमारा लगभग तीन चम्मच इसमें हमने Oil डाल दिया है। और उसके बाद में कोशिश करिए कि आप इसको सरसों Oil में ही बनाइए, क्योंकि सरसों Oil में ही ये एक अच्छा टेस्ट निकल कर के आता है इसका। अदरवाइज़ किसी Oil में इसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है। उसके बाद में हमारा ये Oil हो गया है गरम। तब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे अपनी इन bhindi को, जिससे कि हम अपनी ये भिंडियों को फ्राई करेंगे। तो इसमें हम अपनी ये भिंडियों को डाल देंगे, देखिए इस तरीके से। और हम ये सारी भिंडियाँ इसके अंदर ऐड कर देंगे। देख सकते हैं हम इसके अंदर इस तरीके से सारी भिंडियाँ ऐड कर देंगे। अब हम इसको क्या करेंगे, चलाते हुए हाई फ्लेम पर ही इसको फ्राई करना है। स्लो फ्लेम पर फ्राई नहीं करना है। स्लो फ्लेम पर ये जल्दी गल जाएंगी और ये हमारी bhindi में उतना ज़्यादा टेस्ट निकल करके बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो हमें इसी तरीके से रेगुलर चलाते हुए इनको फ्राई कर लेना है। एक कलर आने तक इनको हमें फ्राई कर लेना है और हमारी ये bhindi अपना Oil भी छोड़ने लग जाएगी। जिस तरीके से इसने सारा ही Oil एब्जॉर्ब कर लिया है, उसी तरीके से ये Oil छोड़ भी देगी जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगी। तो इसी तरीके से हमें इसको चलाते हुए फ्राई कर लेना है। लगभग पाँच मिनट लग जाएंगे आपको अपनी bhindi को फ्राई करने में।
तो चलिए हम दिखाते हैं आपको अपनी भिंडियों को फ्राई करके। तो देख सकते हैं हमारी भिंडियाँ हो गई हैं फ्राई और इसने छोड़ दिया है अपना Oil. इसी तरीके से हम अपनी भिंडियों को ऊपर कर लेंगे और पूरा ही Oil हमारा नीचे आ जाएगा। देखिए इस तरीके से, देखिए इस तरीके से आप इस तरीके से पाँच मिनट के लिए रख भी सकते हैं। अगर आपको जल्दी है तो आप जल्दी से निकाल लीजिएगा। और देखिए इसकी सहायता से हम निकाल लेंगे ताकि हमारा Oil अच्छे से इसमें निकल जाएगा। तो देखिए सारी भिंडियों को हमने बाहर कर लिया है। अब हम इसको प्लेट में रख देंगे और वापस से कढ़ाई में हम अपना जीरा डालेंगे। तो वन फोर्थ टी स्पून हमने इसमें जीरा ऐड कर दिया है और उसके बाद में हम इसमें जो हमने प्याज को काट कर रखा हुआ है उसको ऐड कर देंगे और इसको हम चलाते हुए भून लेंगे। तो प्याज हमारा हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे हम, लगभग इसको एक मिनट के लिए भून लेंगे। हमें इसको क्रिस्पी गोल्डन नहीं करना है। तो देखिए प्याज हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। हाफ टी स्पून हमने इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया है, इसको अच्छे से चला लेंगे। उसके बाद में हम इसमें अपना लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून ही हमने इसमें ऐड कर दिया और एक टीस्पून हम इसमें फुल भर करके अपना धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। और उसके बाद में अपनी ये हरी मिर्च को ऐड कर देंगे इसके अंदर और उसके बाद में हम इसमें अपना दही को ऐड कर लेंगे। तो लगभग ये 200 ग्राम हमने दही ले लिया है और इसको हम रेगुलर चलाते हुए पका लेंगे ताकि हमारी दही फट नहीं जाए। आ, आप फ्रेंड कभी भी बिना दही के ये masala grevy bhindi नहीं बन सकती है, क्योंकि इससे ही हमारी masala grevy bhindi बन करके तैयार होती है, जिससे कि हमारे भिंडियों में चिपचिपाहट पैदा नहीं होती है और इसी की वजह से पानी से हमारी भिंडी में बहुत ज़्यादा ही चिपचिपाहट हो जाएगी। तो इसी तरीके से बिना दही के या दही या मट्ठा किसी का भी यूज़ करके आप इसको बना सकते हैं। मट्ठा में भी इसको आप बना करके तैयार कर सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। तो देखिए हमने इसको चलाते हुए इस तरीके से भून लेना है ताकि इसका मसाला अच्छे से भुन जाए। और मसाले हमें कम ही यूज़ करना है, गर्मी का मौसम चल रहा है तो कम ही, कम से कम मसाले खाइएगा फ्रेंड। तो देखिए हमारी भिंडी बिल्कुल अच्छे से भुन करके हो गई है तैयार। अब हम इसमें अपना गर्म पानी ऐड करेंगे जो हमने पका कर रखा हुआ है पहले से। तो देखिए इसमें आपको जिस तरीके की ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप अपना पानी ऐड कर दीजिएगा। तो देखिए हमने इसमें अपना पानी ऐड कर दिया है, इसको ढक करके पका लेंगे।
एक मिनट के लिए। एक मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे अपना नमक। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप उसी हिसाब से अपना नमक डाल दीजिएगा। तो देखिए अब हम इसको कर लेंगे मिक्स और इसको वापस से ढक करके पका लेंगे। तो एक से दो मिनट फिर से पका लेंगे हम अपनी भिंडी को। तो देखिए हमारी भिंडी को पकते हुए दो मिनट हो गए हैं और ये अब पक करके बिल्कुल तैयार है। तो बिल्कुल ही ये बहुत ही ज़्यादा कम मसालों में हमने इसको बना करके तैयार किया है। और देखिए, और अब हम इसको कर लेंगे सर्व। तो देखिए कितनी ही ज़्यादा खिली खिली ये हमारी भिंडी बन करके तैयार हुई है। बिल्कुल ही ये चिपचिपाहट इसके अंदर नहीं है और इतने ही कम मसालों में हमने इसको बना करके तैयार किया है। मसालों से बचिए फ्रेंड, गर्मी बहुत ज़्यादा है। कम मसालों से अपनी सब्जियों को बना करके तैयार कीजिए। और गर्मी में मसाले हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसान होते हैं और ये बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते, तो इसलिए आप कम से कम मसालों में अपनी सब्जी को बना करके तैयार कीजिए। तो रेसिपी अच्छी लगी तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिलती रहे। तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना।